नमस्कार साथियों आपके अपने चैनल राज टीचर्स हेल्प लाइन में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है साथियों जैसा कि आप जानते हैं कि राजस्तान में 2004 के बाद नियुक्त करमचारियों के लिए भी NPS को अटाकर अब OPS बहाल कर दी गई है तो अभी सभी employees के मन में एक सवाल उठने लगा है कि क्या हमें OPS में आने के बाद में GPF की कटोती करवानी पड़ेगी और अगर GPF की कटोती करवानी पड़ेगी तो किस rate से हमें ये कटोती करवानी होगी तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे लेटेस्ट GPF कटोती दरों के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकन को दबाएं साथ ही वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वाइच ता कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आकन को दबाएं कर नोटिफिकेशन होन कर ले ता कि हमारे आगे आने वाले सबसे पहले ये सवाल उड़ता है कि क्या हमें जीपीएप में कटोती करवाना कमफलसरी है तो इस सवाल का जवाब है जी हाँ जीपीएप अकाउंट होल्डर को हर महिने अपने वेतन से कटोती करवानी होगी एक स्लेव रेट के एकोडिंग तो आईए अब देख लेते हैं कि जीपीएप की लेटेस्ट कटोती दरे क्या है तो आईए बात करते हैं लेटेस्ट जीपीएप कटोती दरों की ये कटोती दरे राष्टान गवर्मेंट दुआरा मार्च 2018 से लागू की गई थी और स्क्रीन पे आप देख रहे हैं सबसे पहले बात करते हैं पे मैट्रिक से लेकर 28,500 तक की basic pay वाले employees को 1625 रुपे अपने वेतन से पर मंत कटवाने कमपल सरी है तीसरे नमबर पर है 8,501 से लेकर 38,500 तक basic प्राप्त करने वाले employees इनको अपने वेतन से 2100 रुपे पर मंत कटवाने होंगे 38,501 से लेकर 21,500 रुपे basic वाले employees को अपने वेतन से हर महिने 2850 रुपे कटवाने होंगे 21,501 से लेकर 62,000 तक की basic प्राप्त करने वाले employees को अपने वेतन से पर मंत 3575 रुपे 3575 रुपे कटवाने होंगे 62,001 रुपे से लेकर 22,000 तक की basic जिन employees की है उन्हें 4,200 रुपे अपने वेतन से कटवाने होंगे 21,001 से 80,000 basic वाले employees को 4800 रुपे कटवाने होंगे अपने वेतन से 81,001 से लेकर 1,16,000 तक का जिन employees का basic pay है उन्हें 6,150 रुपे अपने वेतन से कटवाने होंगे 9,001 रुपे से लेकर 1,67,000 रुपे तक की basic जिन employees की है उन्हें कटवाने होंगे 8,900 रुपे 1,67,000 एक से अबव basic pay वाले employees को 10,500 रुपे अपने वेतन से कटवाना कमपलसरी है ये slave rates गौर्मेंट द्वारा मार्च 2018 से लागू की गई थी अभी updation नहीं हुआ है इन rates का तो सबी employees को अपने basic के according जो amount शो हो रही है उसे कटवाना कमपलसरी है GPF में कटवती कमपलसरी है एक ये saving scheme है government employees के लिए general provident fund कहलाता है तो साथियो ये थी latest GPF subscription rates उमीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लेगी होगी वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करे चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को दवागर नोटिफिक्शन ओन कर ले धन्यवासाथियो जै हिन जै भारत हुआ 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 हुआ